हेलो दोस्तों, लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था प्रॉपर्टीज ऑफ fluid के बारे में। उसी डिस्कशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ते हैं specific gravity या फिर relative density, जिसको स्मॉल एस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसका, इसको कैसे लिखते हैं? specific gravity और relative density of a fluid is the ratio of density of that fluid divide by density of standard fluid. यानी कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में, किसी भी fluid की, किसी fluid, सपोज करो ये है fluid वन, इसकी specific gravity की वैल्यू क्या होगी? Density of this fluid one divide by density of standard fluid. ठीक है, अब ये दो डेंसिटीज का रेशियो है, ऊपर भी density है नीचे भी density है, तो इसकी यूनिट और इसकी यूनिट आपस में कैंसिल हो जाएगी, तो इसकी कोई यूनिट नहीं होगी, मतलब एस, एस इज यूनिटलेस। अगर यूनिट नहीं होगी तो डायमेंशन भी नहीं होगी, एंड डायमेंशन लेस, इसकी कोई यूनिट भी नहीं होगी और कोई डायमेंशन भी नहीं होगी। अब ये स्टैंडर्ड fluid है, इसके बारे में देख लेते हैं। देखो लिक्विड्स के लिए स्टैंडर्ड fluid जो लेते हैं वो वाटर होता है, और गैसेस के लिए स्टैंडर्ड fluid लेते हैं वो क्या होता है? एयर या हाइड्रोजन। तो लिख लेते हैं यहां पर, for liquids standard fluid is water and for gases standard fluid is या तो एयर होगा और हाइड्रोजन, या तो एयर को लेंगे या हाइड्रोजन को लेंगे। यानी कि specific gravity का मतलब क्या है, किसी fluid की आप density निकाल रहे हो स्टैंडर्ड fluid के रिलेशन में, और वो स्टैंडर्ड fluid लिक्विड के लिए होता है आपका वाटर और, अ, गैसेस के लिए होता है हाइड्रोजन या एयर। तो इसमें थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं। एस ऑफ fluid वन का जो फॉर्मूला है इसी को फिर से लिख लेते हैं, S rho of fluid one divide by rho of standard fluid. अगर इसमें ऊपर और नीचे जी से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, ऊपर भी जी से मल्टीप्लाई कर दिया जाए और नीचे भी जी से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, तो क्या होगा? रो इंटू जी क्या होता है? डब्ल्यू। लास्ट प्रॉपर्टी में हमने पढ़ा था कि रो इंटू जी होता है डब्ल्यू, तो इसको लिख सकते हैं हम डब्ल्यू ऑफ fluid वन यानी कि specific weight divide by W of standard fluid, या S of fluid one is equal to W of fluid one divide by W of standard fluid, ऐसे हम इसको लिख सकते हैं। तो एक ये फॉर्मूला हो गया हमारे पास। इसके बाद, इसके बाद देखते हैं लिक्विड्स के लिए, यहां पर देख लेते हैं फॉर लिक्विड्स। लिक्विड्स के लिए फॉर्मूला लिखेंगे, यही वाला लिख लेते हैं, एस ऑफ लिक्विड वन, किसी एक लिक्विड के लिए चेक कर रहे हैं, this is density of that liquid, liquid one divide by density of water. और आपको पता है वाटर की density क्या होती है, इसको ऐसे लिख लेते हैं, density of liquid one divide by one thousand, यानी कि किसी भी लिक्विड के लिए एस की वैल्यू क्या होगी, उसकी density डिवाइड बाय वन थाउजेंड। तो यहां से अगर हम इस वन थाउजेंड को इधर ले जाएं तो लिक्विड वन की density पता लग सकती है हमें। तो density of liquid one is equal to S of liquid, इसको लिख लिया एस ऑफ लिक्विड वन, और ये वन थाउजेंड इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा इनटू वन थाउजेंड। तो किसी भी, किसी भी लिक्विड के लिए अगर आपको उसकी density निकालनी है और आपको एस की वैल्यू गिवन है तो डायरेक्टली एस की वैल्यू में वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो, उसकी density आ जाएगी। जैसे एच जी के लिए, लाइक एच जी की थर्टीन पॉइंट सिक्स होती है एस की वैल्यू, एस की वैल्यू गिवन होती है आपको S of H G is thirteen point six. ये density नहीं होती, ये specific gravity गिवन होती है। तो इसकी density निकालेंगे अगर, तो density of H G is equal to thirteen point six into one thousand, that is one three six zero zero K G per metre cube. ये वैल्यू आई density ऑफ एच जी। तो इस टाइप से आप किसी भी लिक्विड की density निकाल सकते हैं। तो ये डिस्कशन हुआ हमारा specific gravity के बारे में। इसके बाद पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। हाँ, तो डिस्कस करते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी के बारे में। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है आपकी compressiblity, जिसको बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं। एक्चुअली बीटा जो होता है वो क्या होता है, beta is reciprocal of bulk modulus. Bulk modulus को कैसे लिखते हैं, beta is reciprocal of bulk modulus, bulk modulus का रेसिप्रोकल होता है। K is your bulk modulus, के हमारा बल्क मॉडुलस है। ओके, अब पहले के को पढ़ते हैं। के क्या होता है? के होता है बल्क मॉडुलस। या तो सोम में आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं भी पढ़ा है तो जब सोम पढ़ेंगे तो उस टाइम पे इसको डिस्कस करेंगे। बल्क मॉडुलस होता है volumetric, volumetric stress divide by volumetric strain. This is, ये सोम में आता है के bulk modulus volumetric stress by volumetric strain. But यहां पर fluid के लिए पढ़ रहे हैं तो fluid में स्ट्रेस की जगह पे प्रेशर होता है। यहां पर स्ट्रेस नहीं होता, यहां पर क्या होता है? प्रेशर होता है। तो जैसे ही प्रेशर चेंज होता है, यानी कि चेंज इन प्रेशर, उसी को कहेंगे हम वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस। और वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन क्या होता है? स्ट्रेन का फॉर्मूला है change in volume by original volume. तो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन हुआ change in volume by original volume. But यहां पर थोड़ा सा चेंज है। थोड़ा सा चेंज क्या है? देखो, जैसे सॉलिड जो होता है, सॉलिड का वॉल्यूम बढ़ भी सकता है और कम भी हो सकता है। बट fluid के केस में आपने कभी ऐसा सुना है कि fluid को पकड़ के आपने खींच दिया? नहीं सुना है। तो इसीलिए fluid को, लेकिन ये जरूर सुना होगा आपने कि fluid को आपने कंप्रेस कर दिया, तो फ्लूइड्स कंप्रेसिबल होते हैं, फ्लूइड्स आर कंप्रेसिबल। तो जो चेंज इन वॉल्यूम आएगा वो क्या आएगा? नेगेटिव आएगा। जब भी आप इसको कंप्रेस करोगे वॉल्यूम डिक्रीज होगा, वॉल्यूम डिक्रीज होने का मतलब चेंज इन वॉल्यूम नेगेटिव आएगा। तो इसको पॉजिटिव रखने के लिए माइनस साइन यहां पे लगा देते हैं। तो यहां से आपकी के की वैल्यू आई K is equal to minus V D P, ये वी ऊपर चला जाएगा, minus V D P by D V, ये हुई के की वैल्यू। तो इसीलिए बीटा जो होगा वो क्या होगा, इसका ऑपोजिट है, रेसिप्रोकल है, तो minus D V by V D P, ये हुआ बीटा की वैल्यू। अब थोड़ा सा इसको थोड़ा सा और पढ़ेंगे आगे तभी हमें पता चलेगा कि इस वैल्यू को कंप्रेसिबिलिटी क्यों बोला। तो देखो density आपने पढ़ा है, density क्या होता है? Mass per unit volume. Density होती है मास पर यूनिट वॉल्यूम। तो वॉल्यूम को इधर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, rho into V is equal to M. इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं, इसको क्या कर देते हैं, डिफरेंशिएट बोथ साइड्स, दोनों तरफ से इसको डिफरेंशिएट कर देंगे। तो डिफरेंशिएट करेंगे तो देखो रो भी वेरिएबल है और वी भी वेरिएबल है। मास को कांस्टेंट रखेंगे, क्या करेंगे, कीपिंग एम कांस्टेंट। अगर मास कांस्टेंट है, मास कांस्टेंट और कंप्रेस कर रहे हो तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, density भी चेंज होगी।
आपको पता है ना वॉल्यूम चेंज होगा तो density भी चेंज होगी। तो दोनों वेरिएबल हो गए, रो भी वेरिएबल होगा, रो भी वेरी कर रहा है और वी भी वेरी कर रहा है, ये भी वेरिएबल है, दोनों वेरिएबल है। अगर ये भी वेरिएबल है, ये भी वेरिएबल है और ये कांस्टेंट है, तो ये दो फंक्शन हो गए, दो फंक्शन का प्रोडक्ट। तो डिफरेंशिएट कैसे करेंगे, first function as it is लिखेंगे पहले, डिफरेंशिएशन कैसे होगा, first function as it is लिखेंगे और सेकंड वेरिएबल का डिफरेंशिएशन, सेकंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन डीवी प्लस फिर क्या करेंगे, सेकंड को एज इट इज लिखेंगे, ये सेकंड है, इसको फर्स्ट लिया हमने, इसको सेकंड, ये सेकंड है, सेकंड को एज इट इज और फिर फर्स्ट का डिफरेंशिएशन इक्वल टू, ये कांस्टेंट है, मास कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन होता है जीरो। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर लेते हैं, रीअरेंज कैसे, रो इंटू डीवी जो है उसको उधर ले जाते हैं, तो v d rho is equal to, यहां पर ये पॉजिटिव टर्म है उस तरफ लेके जाएंगे तो माइनस की हो जाएगी, माइनस रो इंटू डीवी, और रो को इस डायरेक्ट इधर ले आएंगे और वी को उधर ले जाएंगे, तो रो को इधर लेके जाएंगे तो d rho by rho is equal to minus, यहां पर क्या बचा, डीवी बचा, और ये वी उस डायरेक्शन में जाके डिनोमिनेटर में चला जाएगा। तो ये जो है इसको पुट कर देंगे इस फॉर्मूले में, इसमें इसमें पुट करने के बाद आपके पास के की वैल्यू आएगी, देखो के में क्या है, minus v dp by dv, तो देखो माइनस डीवी बाय वी जो है उसको क्या पुट करेंगे, डी रो बाय रो, तो यहां पर के की वैल्यू आ जाएगी rho dp by d rho, और बीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, बीटा में देखेंगे, बीटा में पुट करोगे तो माइनस डीवी बाय वी की जगह डी रो बाय रो, तो इस जग, इसकी जगह पे क्या लिखेंगे, डी रो बाय रो, तो डी रो बाय रो और नीचे क्या बचा, डीपी। ये हुई बीटा की वैल्यू। अब इसका फायदा क्या होता है, इससे पता क्या चलता है, देखो अगर कोई fluid इनकम्प्रेसिबल है, सपोज करो एक fluid है वो इनकम्प्रेसिबल है, इनकम्प्रेसिबल जब होगा तो उसकी बीटा की वैल्यू जीरो आनी चाहिए, क्योंकि बीटा शो क्या करता है, कंप्रेसिबिलिटी, इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी और वो वैल्यू बताएगी आपको कि इतनी इसकी कंप्रेसिबिलिटी है। अगर बीटा जीरो है तो इसका मतलब वो fluid क्या होना चाहिए, इनकम्प्रेसिबल। तो यानी कि फॉर इनकम्प्रेसिबल fluid बीटा की वैल्यू क्या होगी, जीरो। अगर बीटा जीरो हुआ तो इस फॉर्मूले से पता चलेगा बीटा किसके इक्वल है, डी रो के equal, d rho by rho dp. तो zero equal to d rho by rho dp, और रो डीपी इधर आके जीरो के साथ मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो वो भी जीरो हो जाएगा, तो यानी कि डी रो की वैल्यू जीरो, और डी रो जीरो होने का मतलब क्या हुआ, रो की वैल्यू कांस्टेंट। डी रो की वैल्यू जीरो होने का मतलब जिसका डिफरेंशिएशन अगर जीरो होगा तो उसकी वैल्यू क्या होगी, कांस्टेंट होगी। तो रो कांस्टेंट, तो यानी कि इनकम्प्रेसिबल fluid का मतलब क्या है, जिसकी density कांस्टेंट हो। और यही तो, यही तो है, क्योंकि density अगर कांस्टेंट होगी तभी तो उसको बोलेंगे कि ये कंप्रेस नहीं हो सकता। जिसका आप मास कांस्टेंट रखा आपने और उसको आप कंप्रेस कर रहे हो, प्रेशर इंक्रीज कर रहे हो, उस टाइम पे अगर उसका वॉल्यूम चेंज नहीं होगा तो उसकी density भी चेंज नहीं होगी। density अगर कांस्टेंट है तो इसका मतलब वो कंप्रेस नहीं हो रहा है, यानी कि वो क्या है, इनकम्प्रेसिबल fluid है। अब कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है, और वो कंफ्यूजन क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। कभी-कभी आपको लगता है कि fluid और फ्लो को दोनों को एक ही टर्म मान लेते हैं, लेकिन fluid अलग चीज है और फ्लो अलग चीज है। तो इनकम्प्रेसिबल fluid जब भी होगा उसके लिए बीटा की वैल्यू जीरो होगी। fluid, फ्लो नहीं, सिर्फ fluid. तो फॉर, यहां पर लिख सकते हैं for incompressible, for incompressible fluid beta equal to zero. क्योंकि यहां पर fluid और फ्लो में थोड़ा सा डिफरेंस हम चाह रहे हैं, तो फ्लो के लिए भी पढ़ लेते हैं कि फ्लो कब इनकम्प्रेसिबल होगा। अगर आपको पता है ठीक है तो कमेंट करो, नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूं। अगर आपको पता है तो यहीं पे पॉज करके इसको कमेंट करो। जब मैक नंबर की वैल्यू लेस देन 0.3 होगा तभी आपका फ्लो, फ्लो इनकम्प्रेसिबल होगा। फ्लो, ये fluid था, इधर हमने fluid लिखा है। fluid इनकम्प्रेसिबल कब होगा? जब बीटा जीरो होगा, और फ्लो इनकम्प्रेसिबल तब होगा जब मैक नंबर की वैल्यू 0.3 से कम होगी। मैक नंबर के बारे में बाद में पढ़ेंगे। आपने मैक, मैक नंबर बहुत बार सुना होगा, आपने हाइपरसोनिक्स मिसाइल्स के बारे में सुना होगा कि इसकी स्पीड मैक 1.8 है या मैक 3 है, मैक 4 है, मैक 5 है, मैक 10 है। तो इस टाइप से आपने मिसाइल्स का की स्पीड सुनी होगी। एक्चुअल में मैक नंबर जो होता है वो होता है, अ, velocity of flow divide by velocity of sound, velocity of flow divide by velocity of sound. ठीक है, तो साउंड से कितनी ज्यादा वैल्यू है, मैक नंबर आपको बताता है कि साउंड के कंपैरिजन में कितनी वैल्यू है आपकी वेलोसिटी की। तो जो भी आप मैक 1 से ज्यादा आप पढ़ते हैं, मैक 1 से जो भी स्पीड ज्यादा होती है, इसका मतलब उसकी स्पीड साउंड की स्पीड से ज्यादा होती है। ठीक है, इसके बारे में मैक नंबर के बारे में अच्छे से बाद में डिस्कशन करेंगे, बाद में आएगा ये टॉपिक आपको। तो अभी के लिए इसमें इतना ही। नेक्स्ट इसके बाद पढ़ेंगे हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी।